तो हेलो गाइस, आज किस वाले वीडियो में हम btth की एपिसोड 65 की पार्ट 2 को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और अगर आपने पिछले वाले पार्ट नहीं देखे हो तो जाकर के जरूर से ही देख लेना है, और मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दे दूंगा। और ये वीडियो काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को जरूर से लाइक कर देना है, और चैनल पर नए और पहली बार आए तो चैनल को भी जरूर से ही सब्सक्राइब कर देना है। और गाइस, मैंने Jade Dynasty की सीजन 2 की एपिसोड 1 को भी एक्सप्लेन किया हो, अगर आप सभी ने नहीं देखे हो तो जाकर के जरूर से ही देख लेना है। मैं लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा। और वीडियो को लेट लाने के लिए सॉरी, क्योंकि अभी मेरा प्रैक्टिकल एग्जाम चल रहा है। आप सभी को पता ही होगा कि प्रैक्टिकल एग्जाम में project work, assignment, lab report, लौरा लसन यही सब कुछ मांगता रहता है, इसलिए वीडियो को बनाने का टाइम ही नहीं मिल रहा था। कोई नहीं, जैसे ही मेरा एग्जाम खत्म होता है तो जल्दी जल्दी वीडियो बना करके मैं अपलोड कर दूंगा। और बहुत हो गई बकवास, तो चलिए हम बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। और जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि Xiao yan, यूमी और जिया तीनों ही ब्लैक फोर्ट्रेस माउंटेन की तरफ जा रहा था, जिसके बाद Xiao yan कहता है कि काइलिन अब थोड़ी देर वेट करो, मैं जल्दी आ रहा हूँ। और जिसके बाद हम देखते हैं ब्लैक माउंटेन फोर्ट्रेस को, जहाँ पर अभी तक बहुत सारे बैटल हो चुकी थी, लेकिन उस फोर्ट्रेस पर अभी तक एक खरोच भी नहीं आई थी, क्योंकि ये वाल बहुत ही ज्यादा मजबूत बनाई गई थी। और वहीं पर एक और बहुत ही बड़ी बैटल की तैयारी चल रही थी। और आज के दिन क्वीन मेदुसा ने गोल जीजे सेट की लीडर यंग हुआ टियान, जो कि दोजोंग लेवल का एंसेस्टर है, और मुलान बेली के वो तीन एल्डर जिसके पास थ्री बीस सेवन स्किल थी, और ये स्किल की वजह से वो भी दोजोंग लेवल के बराबर थे। और इन सभी के साथ क्वीन मेदुसा को आज अकेले ही फाइट करनी थी। और अगर आज क्वीन मेदुसा जीत गई तो जमा एम्पायर और यंग अलायंस दोनों ही बच जाएंगे। और अगर क्वीन मेदुसा आज हार गई, जमा एम्पायर और यंग अलायंस खत्म तो होंगे ही, यहाँ तक कि स्नेक पीपल रेस के लोग भी इन तीनों एम्पायर की आर्मियों के हाथों खत्म हो जाएंगे। और ब्लैक माउंटेन फोर्ट्रेस भी जामा एम्पायर के लिए खौफ थी, क्योंकि ये वाल बहुत ही बड़ी थी और ये वाल किसी भी दुश्मन को जामा एम्पायर में आने से रोक सकती थी। इवन की दो वांग लेवल का वॉरियर भी इस वाल को इतनी आसानी से नहीं तोड़ सकता था। और अब जामा एम्पायर की 10 सबसे पावरफुल लोग इस वाल के उस पार बहुत ही हैरानी में देख रहे थे, क्योंकि वाल के उस पार तीनों एम्पायर की बहुत सारी आर्मी डेरा लगाए हुए थी। अगर ये सभी आर्मी जामा एम्पायर में एंटर हो गई तो जामा एम्पायर में तबाही मच जाएगी। और इधर आइस एम्परर दुश्मनों की तरफ देखते हुए कहते हैं, इस बार तीनों एम्पायर्स को लीड यंग लुआ टियान कर रहे हैं, क्योंकि आज वो पॉइजन सेट की लीडर यहाँ पर अपेयर नहीं हुई है, इसीलिए उन सभी को यंग लुआ टियान लीड कर रहा है। इसीलिए यंग लुआ टियान और वो तीनों एल्डर जो कि दोजोंग लेवल के एंसेस्टर के बराबर है। और एक और बात आप सभी को बताते चलूं, अपने आइस एम्परर दो हुआंग लेवल की पीक पर पहुंच चुके हैं, क्योंकि आइस एम्परर ने लास्ट ईयर लाइफ और डेथ की भी फाइट की थी, और इसी के साथ आइस एम्परर ने Xiao yan की दी हुई पिल्स को भी कंज्यूम कर लिया था। और अभी के लिए वो दो होंग के 9 स्टार पर है, और वो कभी भी दो जोंग का ब्रेक थ्रू कर सकते थे। और ये आइस एम्परर के लिए इतना भी ज्यादा आसान नहीं था। और फिर आइस एम्परर कहते हैं कि दो हुआंग लेवल आखिर दो हुआंग लेवल ही है, हर कोई Xiao yan नहीं जो कि दो हुआंग लेवल पर होते हुए दो जोंग लेवल के एंसेस्टर से भिड़ जाए। और अब Xiao yan के बड़ा भाई साउडिंग कहता है, मैंने ब्लैक कॉर्नर रीजन में सेकेंड ब्रदर साउली को भी इन सभी चीजों के बारे में इन्फॉर्म कर दिया है, वो भी कुछ मदद लेकर आता ही होगा। और अब साउडिंग क्वीन मेदुसा की तरफ देखते हुए कहता है, क्या आपकी सारी इंजरी हील हुई?
जहाँ पर क्वीन मेदुसा दुश्मनों की आर्मी की तरफ गुस्से से देख रही थी तो वो साउडिंग की तरफ देख करके प्यारी सी स्माइल करके साउडिंग से कहती है, मैंने यंग अलायंस की दी हुई मेडिकल पिल को कंज्यूम की है और अब मैं पहले से काफी बेहतर हूँ। और फिर क्वीन मेदुसा साउडिंग को बताती है, अब की फाइट में हो सकता है बहुत सारे नुकसान हो, मगर तभी queen Medusa magical beast mountain range की तरफ देखते हुए कहती है, Xiao yan क्या तुमने अभी तक अपनी लेवल को ब्रेक थ्रू नहीं की है? अगर तुमने आज आने में देरी कर दी तो जमा एम्पायर नहीं बच पाएगा। जिसके बाद साउडिंग भी कहता है, मुझे भी नहीं पता कि थर्ड ब्रदर कहाँ और किस हालत में होगा, कहीं उसके साथ कुछ प्रॉब्लम ना हो गया हो। और ये सुनकर ये क्वीन मेदुसा कहती है कि भले ही Xiao yan दो लेवल पर हो, मगर जब वो अपनी फुल स्ट्रेंथ को अनलीश करता है तो वो किसी भी दोजोंग लेवल की बंदे को आसानी से किल कर सकता है। और जब के टाइम Xiao yan यहाँ पर वापस आ जाएगा तो हमारी तरफ भी दो दोजोंग लेवल की बंदे के बराबर हो जाएंगे। और तब ये तीनों एम्पायर्स की लोग कुछ करने से पहले सौ बार सोचेंगे। और अगर Xiao yan के आने से पहले ये लोग अगर फाइट स्टार्ट करते हैं फिर ये क्वीन मेदुसा अपने साथ साथ किसी एक को लेकर के मरेंगे जरूर। जिसके बाद जिया जिंगेटियन कहते हैं, योन मेजेस्टी गोल जीजस सेट का लीडर और पॉइजन सेट की लीडर और वो तीन एल्डर वो कभी भी आपसे डेथ फाइट नहीं करेंगे। मुझे तो लगता है इस बार ये सभी आपके साथ कंबाइंड फाइट करने वाले हैं और आपको बस केयरफुल रहना होगा। और जिसके बाद क्वीन मेदुसा भी अपना सर हाँ में हिला देती है और इसी के साथ ही दुश्मन के फौज जंग की ऐलान कर देता है। और यह बात सुनकर के सभी के लोग थोड़े सहम से जाते हैं, मगर तब भी साउडिंग यंग अलायंस और स्नेक पीपल रेस की एक्सपर्ट जो कि दोहुआंग लेवल पर थे उन सभी को ऑर्डर करता है, जल्दी से सभी यहाँ पर एक बड़ी सी डिफेंसेस लाइन को बना लो और अभी के लिए तुम सभी लोगों को दुश्मनों की दोहुआंग लेवल की एक्सपर्ट्स की आर्मी को रोकना है। और ये बैटल हमारे जमा एम्पायर और स्नेक पीपल रेस की सर्वाइवल की बैटल है, इसलिए तुम सभी को हर हाल में आखिरी सांस तक लड़ना होगा। जिसमें से बहुत सारे एक्सपर्ट अपना सर हाँ में हिलाकर हवा में उड़ जाते हैं और अब दुश्मनों के भी बहुत सारे दोहुआंग एक्सपर्ट्स उनके आमने सामने आ जाते हैं। और अभी के लिए जामा एम्पायर और स्नेक पीपल रेस के लोगों को अच्छे तरीके से पता था यह बैटल इनकी सर्वाइवल की बैटल है, इसलिए वो सभी मिलकर के इस बैटल को लड़ने वाले थे। लेकिन तभी अचानक यहाँ पर एक किलिंग हो रहा है पेयर होता है और फिर वहीं पर से एक आवाज आती और कहती है, मैंने कभी सोचा भी नहीं था कि जामा एम्पायर के लोग इतने जिद्दी भी होंगे और तुम लोग तकरीबन एक साल से तीन बड़े एम्पायर्स को रोक कर रखे हुए हो। और ये आवाज वो सुनकर के क्वीन मेदुसा और बाकी के लोग कहते हैं, ये तो यंग लुआ टियान है जो कि लोयन एम्पायर से है और ये गोल जीजे सेट का लीडर भी है और ये लोयन एम्पायर का सबसे स्ट्रॉन्ग पर्सन है और ये दो जंग लेवल का एंसेस्टर भी है। और फिर उसके साथ ही यहाँ पर आसमान में एक पर्सन पेयर होता है, ये और कोई नहीं यंग लुआ टियान ही था। जिसके बाद क्वीन मेदुसा भी यंग लुआ टियान के सामने पेयर हो जाता है और मेदुसा यंग लुआ टियान की मजाक उड़ाते हुए कहती है, बस तुम एक टू स्टार दो जंग लेवल की एंसेस्टर हो, क्या तुम मुझसे फाइट कर भी पाओगे? और फिर यंग लुआ टियान हंसकर कहते हैं, मैंने सही सुना था मेदुसा बहुत ही खूबसूरत है। और फिर वह कहते हैं कि माना तुम्हें अकेला मैं नहीं हरा सकता, लेकिन तभी यंग लुआ टियान के सामने तीन बंदे और अपेयर हो जाता है और फिर वो हंस कर क्वीन मेदुसा से कहते हैं, तुम वाकई में सभी लड़कियों से खूबसूरत हो और मैंने ऐसी खूबसूरती जिंदगी में कभी भी नहीं देखी थी, लेकिन फिर भी आज हम तीनों और सेट लीडर यंग लुआ टियान हम सभी तुम्हारे अपोनेंट हैं। और अब तीनों एल्डर को देख करके क्वीन मेदुसा गुस्से से कहती है, क्या तुम मुलान वैली के वही तीनों एल्डर्स हो? और अभी के लिए वो तीनों एल्डर दो हुआंग लेवल के पीक के वॉरियर थे, मगर उनके पास एक की मेथड था, तो इस की मेथड को यूज करके वो किसी भी दोजोंग लेवल की बंदे को टक्कर दे पाता था। और जैसा कि आप सभी को पता ही होगा, ब्लैक कॉर्नर रीजन के गोल्डन सिल्वर ब्रदर के पास भी इसी तरीके की कोई टेक्निक था, तो वो दोनों कंबाइंड होकर किसी भी दोजोंग लेवल की बंदे को टक्कर दे पा रहा था। मगर ये तीनों elder three B seven skill को यूज करके इस स्किल को यूज करके वो किसी भी दोजोंग लेवल की बंदे को हरा भी सकते थे। और ये तीनों एल्डर्स की सीने पर एक ड्राइंग बनी हुई थी जो कि मानो किसी तरीके की एनर्जी से बनी हुई थी और ये ड्राइंग ऐसा लग रहा था कि अपने सामने किसी बंदे को घूर रही है। और इन एल्डर्स और यंग लुआटियान को देखकर उनके आर्मी उनको बहुत ही ज्यादा चेयर करते हैं, जो देख करके साउडिंग और बाकी के लोग भी थोड़ा घबरा जाते हैं, क्योंकि उनके तरफ अकेली एक क्वीन मेदुसा ही दो जंग लेवल की एंसेस्टर थी। और ये देख करके अपना आइस एम्परर गुस्से से कहते हैं कि ये कुत्ते तो काफी जाने माने हैं और इनको अपने अपने इलाके में काफी ज्यादा इज्जत भी है, क्योंकि इस इलाके में इसको कोई इज्जत तो मिलेगा नहीं, लेकिन फिर भी वो साला सभी बेशरम है, जो कि उनके पास ज्यादा तादाद में आर्मी होने के वजह से तो अपने अपोनेंट को गुल्ली कर रहा है। और ये सुनकर के जिया जिंगेटियन भी गुस्से से कहता है, हमें भी क्वीन मेदुसा के साथ फाइट करने के लिए खड़ा होना होगा और इस तरह से क्वीन मेदुसा को थोड़ी सी टाइम भी दे पाएंगे। और ये सुनकर के साउडिंग आइस एम्परर और जिया जिंगेटियन से कहते हैं, आप दोनों जरा रुको, अगर फाइट में आप दोनों क्वीन मेदुसा की हेल्प के लिए कूदे तो सामने से भी दो वन लेवल के वॉरियर फाइट में कूद पड़ेंगे, तो तब सच में बहुत ही बड़ी बैटल छिड़ जाएंगे। इसलिए हमें इस बैटल को अभी दो जंग लेवल के एंसेस्टर तक ही सीमित रखना होगा। और ये सुनकर के आइस एम्परर गुस्से से कहते हैं कि फिर हम क्या करें, क्या ऐसे ही हम चुप करके बैठे रहे और क्वीन मेदुसा को इसी तरीके से हारता देखते रहे? जिस पर साउडिंग कहता है कि अब हमें यही उम्मीद करना चाहिए कि क्वीन मेदुसा इन चारों की अटैक को रोक सके और इसके अलावा हमारे पास कोई भी दूसरा रास्ता नहीं है। जिस पर ओल्ड फार्मा कहता है कि अगर Xiao yan यहाँ पर होता तो यंग लुआटियन और ये तीनों की एल्डर्स को धूल चटाना हमारे लिए मुश्किल काम नहीं था। जिस पर साउडिंग कहता है कि पता नहीं मेरा थर्ड ब्रदर Xiao yan अपने लेवल को ब्रेक थ्रू करके कब आएगा और या फिर उसके साथ कोई प्रॉब्लम ना हो गया हो। और अब इधर यंग लुआटियन दो जंग लेवल के एंसेस्टर होने के बावजूद अपने गोल्डन जी स्प्रिंग बाहर निकाल लेता है और वो क्वीन मेदुसा से कहता है, अगर जैसा कि तुमने अगर हार नहीं मानी तो तुम मुझे ब्लेम मत करना कि मैंने तुम पर रहम नहीं किया। और ये साला बोल भी किसे रहा है, जो कि क्वीन क्वीन मेदुसा है, जो कि खुद में ही एक रानी है। और आप सभी को पता ही होगा कि क्वीन मेदुसा कितनी एटीट्यूड में रहती है। और ये साला बोल भी किसे रहा है हमारी रानी क्वीन मेदुसा को ये अपमान हम लोंडे सहन नहीं कर सकते, क्वीन मेदुसा तो हमारी क्वीन मेदुसा है। जिस पर क्वीन मेदुसा कहते हैं कि अगर तुम चारों मिलकर मुझसे फाइट करना चाहते हो तो तुम शौक से कर सकते हो, मगर तुम गोल्डन जीजे सेट के लीडर होने के नाते तुम्हें शर्म करनी चाहिए। मैं एक क्वीन मेदुसा हूँ, तुम मुझसे इस तरीके से बात करोगे? अभी तो मैं छोड़ रहा हूँ तुम्हें इस बात पर, वरना तो मैं तुम्हें कब का टपका दिया हुआ था। मैं बस अपनी हीरो का आने का इंतजार कर रहा हूँ, अगर जैसे ही मेरा हीरो आता है तो तुम सभी का गार फाड़ देंगे। ये सुनकर के यंग लुआटियन अपने गोल्डन स्वॉर्ड वो भी बाहर निकाल लेते हैं और जिसके बाद वो मुलान बेली के वो तीनों के एल्डर कहते हैं कि सेट लीडर यंग लुआटियन हम मिलकर भी क्वीन मेदुसा को इतनी आसानी से नहीं हरा सकते हैं। जिस पर यंग लुआटियन पर क्वीन मेदुसा की तरफ देखते हुए कहते हैं कि क्वीन मेदुसा हमारी फाइट बस ड्रामा एम्पायर से है। और अब यंग लुआटियन का पूरी तरीके से फट चुका है, क्योंकि मैंने तो पहले ही बोला था क्वीन मेदुसा से बेटा टक्कर मत लेना वरना पड़ जाएगा भारी, क्योंकि क्वीन मेदुसा तो क्वीन मेदुसा ही है, हमारी क्वीन मेदुसा से कोई टक्कर नहीं ले सकता, क्योंकि हमारी क्वीन मेदुसा महान है, इस btth की देश की शान है। ऐसे ही नहीं हमारी मेदुसा क्वीन मेदुसा बन गई। और फिर यंग लुआटियन कहते हैं तुम बस अपनी स्नेक पीपल रेस की लोगों को लेकर यहाँ पर से चली जाओ, अगर तुम ऐसा करती हो तो तुम्हें हमारी एम्पायर की तरफ से रहने के लिए बहुत सारी जमीन भी दी जाएगी। अरे यार क्वीन मेदुसा को तुम भिखारी समझ कर रखे हो क्या? साले कितनी बार बोलूं मैं तुम्हें, ये हमारी क्वीन मेदुसा है और हमारे क्वीन मेदुसा के साथ तुम इस तरीके से बातें नहीं कर सकते। और साले जितने तुम्हारे पास जमीन भी नहीं होंगे उतने तो हमारी क्वीन मेदुसा पैरों के नीचे रखते हैं, और साले तुम मेदुसा को जमीन देने की बात कर रहे हो। बड़ा आया साला मेदुसा को जमीन देकर पटाने के लिए, ये तो साला खुद से ही नहीं पट रही और ये साला जमीन देकर पटाने की कोशिश कर रहा है। और गाइज मैंने अभी सब कुछ खुद से बोला है, क्योंकि हमारी क्वीन मेदुसा ऐसे नहीं बोलती, हमारी क्वीन मेदुसा बहुत ही भोली है। जिसके बाद यंग लुआटियन कहता है फिर भला क्यों जमा एम्पायर के साथ खुद को भी खत्म करना चाहती हो। और फिर क्वीन मेदुसा यंग लुआटियन की बेइज्जती करते हुए कहता है और साला तुम धमकी किसे दे रहे हो रे, क्वीन मेदुसा को छोटे से बच्ची समझती हो क्या? और फिर क्वीन मेदुसा कहती है तुम्हारी सारी बातें बेवकूफी से भरी हुई है। और ये सुनकर के यंग लुआटियन थोड़ा सा सीरियस हो जाता है। ये लो यंग लुआटियन थोड़ा सा ही सीरियस हुआ है, मैंने सोचा था बहुत ही ज्यादा सीरियस हो जाएगा, ये तो थोड़ा सा ही सीरियस हुआ है। और फिर यंग लुआटियन कहता है कि मैं तुम्हारी स्नेक पीपल रेस की लोगों को दुनिया से खत्म कर दूंगा। जिस पर क्वीन मेदुसा कहती है कि तुम्हारी इतनी औकात नहीं। अरे भाई यंग लुआटियन को किसी ने समझाया नहीं था क्या क्वीन मेदुसा से किस तरीके से बात किया जाता है? मुझे तो लगता है साले को आज ही मरना है इसको। जिस पर यंग लुआटियन कहता है कि मेरी औकात तो नहीं, मगर मेरे साथ ये तीन एल्डर भी है। और अब इसके साथ ही वो तीनों के एल्डर जिनका नाम लायन हेड, बियर हेड और टाइगर हेड था, और फिर ये तीनों मिलकर के एक फॉर्मेशन बनाने लगता है। और फिर वो तीनों की बॉडी से दावकी निकल कर एक रेड एनर्जी में कन्वर्ट हो जाती है। और जब ऐसा होता है तब की उसके बॉडी से लायन, टाइगर, बियर की बहुत ही जोर से धार निकलती है, जो कि उनका औरा जो कि तीनों की दावकी से मिलकर बना था, जो कि यंग लुआटियन के औरा के बराबर था। और ये देखकर के यंग लुआटियन कहता है कि ये है उनकी की मेथड जिनको कि थ्री बीस सेवन स्किल कहता है, और ये बाकी में बहुत ही डीप क्लास की मेथड है जो कि एंशिएंट टाइम से उसके साथ चलता आ रहा है। और यंग लुआटियन इसकी मेथड को देख करके उसको इस मेथड को लेने का लालच भी आ गया था।
क्योंकि ये तो है ही लालची और ये क्वीन मेदुसा को जमीन देने की बात कर रहा था। लो भाई अब बोलो क्या बोलना चाहते हो। और फिर यंग लुआटियन कहता है ये स्किल मेरे गोल्डन एजिलिटी के सामने ये स्किल कुछ भी नहीं। अरे भाई ये तो वक्त और जज्बात दोनों ही बदल दिया। और अभी अभी उसको लालच भी आया था इसकी मेथड को लेने की और अभी ही बोल रहा है मेरे स्किल के सामने कुछ भी नहीं। और अब इन तीनों एल्डर के आसपास रेड एनर्जी को देखकर ये क्वीन मेदुसा भी थोड़ी सोच में पड़ जाती है और तभी क्वीन मेदुसा अपनी सेवन कलर की स्वाड को भी बाहर निकाल लेती है और इसी के साथ ही अपनी पावरफुल ओरा को भी रिलीज करती है। और क्वीन मेदुसा की ये पावरफुल ओरा को देख करके तो यंग लुआटियान का भी पूरी तरीके से फट चुका था। और फिर वो कहता है कि शुक्र है जो कि मैं क्वीन मेदुसा के साथ अकेला फाइट करने के लिए नहीं आया था, वरना तो ये मुझे इतनी सारी बात कहने पर कब का घसीट घसीट करके मार मार के खत्म कर दिया होता। और अब इसके साथ ही यंग लुआटियन और मुलान बेली के वो तीन एल्डर अपनी पावरफुल दौकी को अनलीश करके मेदुसा की तरफ अटैक करने के लिए बढ़ने लगते हैं। और यंग लुआटियन अपने स्वाड लिए क्वीन मेदुसा के ऊपर डायरेक्ट अटैक कर देते हैं, जिनको की क्वीन मेदुसा अपनी सेवन कलर की स्वाड की मदद से इस अटैक को आसानी से रोक लेता है। मगर तभी यंग लुआटियन के पीठ पर जो विंग थे वह किसी तरीके की ब्लेड में कन्वर्ट हो जाता है और यंग लुआटियन इस ब्लेड को क्वीन मेदुसा के ऊपर छोड़ देता है, जिसके बाद क्वीन मेदुसा अपने स्वाड से बहुत सारे स्वाड की क्लोन बनाकर उनकी सील्ड बना लेती है और फिर यंग लुआटियन की अटैक से बच जाती है। मगर फिर यंग लुआटियन ज्यादा देरी ना करते हुए क्वीन मेदुसा के ऊपर बहुत ही पावरफुल अटैक कर देती है और जिसके बाद क्वीन मेदुसा की ये सील्ड और यंग लुआटियन का वो अटैक दोनों ही डिस्ट्रॉय हो जाता है और इसकी एनर्जी के वजह से आसमान भी फट जाता है। और फिर यंग लुआटियन एक और अटैक को प्रिपेयर करने लगता है और फिर वो क्वीन मेदुसा के ऊपर गोल्डन हैंड सील को बनाकर क्वीन मेदुसा के ऊपर अटैक कर देती है। और क्वीन मेदुसा इस अटैक को तो रोकने वाली थी, लेकिन मगर तभी क्वीन मेदुसा के पीछे मुलान बेली की वो तीन एल्डर अपेयर हो जाता है और अभी वो तीनों एल्डर क्वीन मेदुसा के ऊपर स्नेक अटैक कर देती है। मगर तभी वो क्वीन मेदुसा जैसे तैसे करके यंग लुआटियन और ये तीनों की एल्डर्स की अटैक को रोक लेती है। मगर क्वीन मेदुसा इन दोनों की अटैक की वजह से काफी पीछे धकला जाता है और यंग लुआटियन और ये तीनों एल्डर इस अटैक की वजह से चंद कदम पीछे ही हटता है। और अभी के लिए क्वीन मेदुसा की सिचुएशन फाइट में इतनी अच्छी नहीं थी। और ये देख करके आइस एम्परर गुस्से से कहते हैं पहले ही बेशरम ये चार लोग मिलकर अकेली क्वीन मेदुसा से फाइट कर रही है, लेकिन फिर भी ये साले बुजदिल की तरह पीछे से हमला करता है और बेशर्मों की तरह स्नेक अटैक भी कर दे रहे हैं। और फिर आइस एम्परर और भी ज्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है आखिर हमारा लीडर Xiao yan रह कहाँ गया। और क्योंकि यंग लुआटियन भी दो जंग लेवल पर है और मुलान वैली के वो तीन एल्डर्स भी अपनी थ्री बीस सेवन स्किल को यूज करते हैं तो, तो वो भी दो जंग लेवल की एंसेस्टर की बराबर होता है। और अब यंग लुआटियन को पता चल जाता है कि क्वीन मेदुसा पहले से ही इंजर्ड है। और गाइस आप सभी को मैं बता दूं कि इस बैटल से भी पहले क्वीन मेदुसा बहुत ही ज्यादा इंजर्ड थी और जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि क्वीन मेदुसा एक सालों से तीनों एम्पायर को रोक रखी थी, तो इसके बीच भी बहुत ही ज्यादा बैटल हुई थी और क्वीन मेदुसा ने पॉइजन सेट की लीडर से भी लड़ा था और इसमें भी क्वीन मेदुसा बहुत ही ज्यादा घायल हो गया था और क्वीन मेदुसा को रिकवर होने का टाइम भी नहीं मिला था। और जबकि पॉइजन सेट की लीडर घायल हो गया था तो वह अपनी इंजरी को हील करने के लिए बैटल को छोड़कर चली गई थी और हमारी क्वीन मेदुसा को इंजरी से हील होने का टाइम ही नहीं मिला था। तो इसी तरीके से क्वीन मेदुसा पहले से ही इंजर्ड थी और इसीलिए यंग लुआटियन और तीनों एल्डर की अटैक की वजह से क्वीन मेदुसा और भी ज्यादा घायल हो जाती है। और क्वीन मेदुसा को इंजर्ड देख करके यंग लुआटियन मौका का फायदा उठाने की कोशिश करता है और फिर वो कहता है कि क्वीन मेदुसा मुझे नहीं पता था तुम इंजर्ड हो, और जैसा कि मुझे पता चल चुका है अब तुम इंजर्ड हो तो मैं भी आज देखता हूँ तुम्हें कौन बचाता है मुझसे। लो भाई, यंग लुआटियन ने फिर से एक गलती कर दी और मैंने यंग लुआटियन को पहले ही बोल दिया था कि क्वीन मेदुसा से बेटा पंगा मत लेना, लेकिन फिर भी जा रहा है पंगा लेने के लिए। और क्वीन मेदुसा इतनी भी इंजर्ड नहीं है जो कि यंग लुआटियन से हार जाए। बस क्वीन मेदुसा को ये बात की चिंता थी जब मैं यंग लुआटियन के ऊपर अटैक करने के लिए जाऊंगा तो पीछे से ये तीनों एल्डर अटैक कर देंगे। बस क्वीन मेदुसा को इसी बात की थोड़ी सी चिंता थी। और जिसके बाद क्वीन मेदुसा अपनी सारी दावकी को अनलिस्ट करता है और क्वीन मेदुसा अपनी दावकी को अनलिस्ट करते ही यहाँ पर बहुत ही बड़ी तूफान आ जाता है। और ये देख करके यंग लुआटियन और वो तीनों एल्डर बहुत ही ज्यादा घबरा जाते हैं। और फिर वो कहता है कि आज क्वीन मेदुसा किसी को टपका कर ही मानेगी। और सभी के लोग भी यहाँ पर ये सब कुछ देख करके हैरान थे और वह भी कहते हैं कि अब दो लेवल की बैटल स्टार्ट होने वाली है, क्योंकि क्वीन मेदुसा अभी तक तो खेल ही रहा था। और जिसके बाद आइस एम्परर कहता है क्वीन मेदुसा तो इंजर्ड है, लेकिन फिर भी उनके सामने दो दो जंग लेवल की एंसेस्टर है और ये सिचुएशन हमारी क्वीन मेदुसा के लिए और जामा एम्पायर के लिए कैसे ठीक हो सकता है। और फिर आइस एम्परर कहता है कि आखिर Xiao yan रह कहाँ पर गया, क्योंकि आइस एम्परर को बहुत ही ज्यादा घबराहट हो रही थी और क्योंकि आइस एम्परर को लगता था कि क्वीन मेदुसा इन सभी से अभी नहीं लड़ पाएगा क्योंकि क्वीन मेदुसा पहले से ही इंजर्ड थी। इसी बात की चिंता आइस एम्परर को बहुत ही जोरों शोरों से हो रही थी। मगर तभी यहाँ पर आसमान में बादल गरजने लगते हैं और फिर बादल में से किसी की हंसने की आवाज आती है और वो कहता है कि ये कैसे हो सकता है, मैं यंग अलायंस का चीफ Xiao yan और इतनी बड़ी बैटल में कैसे शामिल ना हो पाऊं और ये बैटल को मैं कैसे मिस कर दूं। और ये आवाज को सुनकर के साउडिंग और बाकी सभी लोग बहुत ही ज्यादा खुश हो जाते हैं। और जिसके बाद आइस एम्परर भी बहुत ही ज्यादा खुश होकर के कहता है ये आवाज तो Xiao yan का है, फाइनली ये लड़का वापस आ ही गया। और जिसके बाद जिया जिंगेटियन कहता है ये लड़का हमेशा ही लास्ट मूवमेंट पर ही अपेयर होता है, इस बार शुक्र है कि ये लड़का टाइम पर आ गया। और ये देखकर के क्वीन मेदुसा भी बहुत ही ज्यादा खुश हो जाती है। और जिसके बाद यंग गुआटियन और वो तीनों एल्डर वो कहता है कि आखिर यहाँ पर किसका एंट्री हुआ है जो कि सभी लोग इतने ज्यादा खुश हो गए हैं। और तभी बादल में से Xiao yan, यूमी और लिटिल गर्ल जिया बाहर आता है और यहाँ पर Xiao yan को देख करके माहौल से बन जाते हैं। और जिसके बाद वो तीनों यहाँ पर अपेयर होकर कहता है बेशर्मो जाकर के सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करो और अगर वीडियो देख ही लिए हो तो वीडियो को लाइक भी कर देना। और रही अगले एपिसोड को आने का तो अगला एपिसोड में जल्दी अपलोड कर दूंगा, इसलिए आप सभी ये मत कमेंट करो कि भाई जल्दी से नेक्स्ट एपिसोड लेकर आओ, जल्दी से नेक्स्ट एपिसोड लेकर आओ। भाई मैं नेक्स्ट एपिसोड लेकर आऊंगा ही। और क्योंकि मैं सभी की कमेंट पढ़ता हूँ और सभी के कमेंट में यही लिखा होता है कि भाई नेक्स्ट एपिसोड जल्दी लेकर आओ, आप next episode next episode comment करने की जगह पर कुछ इंटरेस्टिंग लेवल के चीज लिख करके कमेंट करो जिससे कि पढ़ने में तो मजा आए ही बल्कि मुझे रिप्लाई करने में भी मजा आए। और नेक्स्ट वीडियो जल्दी आ जाएंगे तो टेंशन की कोई बात नहीं है। और अगर आप चैनल पर नए हो तो दबा करके जरूर से ही सब्सक्राइब कर दीजिए। और मैं मिलता हूँ आप सभी से नेक्स्ट एपिसोड में, तब तक के लिए बाय बाय।